आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ बहुत ही टेस्टी नमकीन बनाने की रेसिपी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कुरमुरे का नमकीन बना है, बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है। बस 10 मिनट में ये नमकीन बन के तैयार हो जाता है। तो जब भी आपके पास इस तरीके से कुरमुरा हो या ये नमकीन खाने का मन करे तो मार्केट में ये कुरमुरा आसानी से मिल जाता है। आप लाकर झटपट ये नमकीन बना सकते हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने आधा टेबल स्पून नींबू के फूल लिए हैं, तो ये मेरा पहला स्टेप है। और नींबू का फूल मैंने इस तरीके से एक कटिंग बोर्ड पे डाल दिया है। आप चाहें तो यहाँ पर चकला ले सकते हैं या मिक्सी में आप इसे पीस सकते हैं। और उसी के साथ डाल दिया है एक टेबलस्पून चीनी। इतनी थोड़ी क्वांटिटी मिक्सी में पीसना काफ़ी मुश्किल होता है, इसलिए यहाँ पर मैं बेलन से ही इसे क्रश कर लूँगी। और यहाँ पर ये देखिए रफली क्रश करना है, बहुत ज़्यादा बारीक करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि नमकीन जब हम बाद में बनाएंगे तो उसकी गर्माहट से भी ये पूरा मिक्सचर मेल्ट होकर भी आसानी से मिक्स हो जाएगा। तो अब यहाँ पर ये देखिए ये मिक्सचर एक बोल में निकाल लूँगी। अब यहाँ पर मैंने लिया है 250 से 300 ग्राम के बराबर ये कुरमुरा। तो ये जो थोड़े से मोटे वाले कुरमुरे होते हैं इसे यूज़ किया है, इसी से ये नमकीन बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगी। और साथ ही साथ लिया है करीब 250 ग्राम के बराबर सिंगदाने। तो सबसे पहला स्टेप है कि कुरमुरे को थोड़ा सा रोस्ट कर लेना है। इसका क्रंचीनेस जितना ज़्यादा होगा उतना ही ज़्यादा टेस्टी ये नमकीन बनेगा। तो एकदम धीमी आंच पर पाँच से सात मिनट के लिए इसे रोस्ट कर लूँगी। मैंने दो बैच में कुरमुरे को रोस्ट कर लिया है और ये पूरा मिक्सचर एक बड़े मिक्सिंग बोल में डाल दूँगी। अब यहाँ पर एक पैन में मैं ले लूँगी तेल। तो करीब चार से पाँच टेबलस्पून तेल लेना है। एक टेबलस्पून राई मैंने डाल दिया है। अच्छे से भून लेने के बाद सात से आठ हरी मिर्च और यहाँ पर मैंने लिया है कड़ी पत्ता। तो चार बड़े स्प्रेग्स कड़ी पत्ते के लेकर उसे निकाल के तेल में डाल देना है और भून लेना है जब तक कि ये अच्छे से क्रिस्पी ना हो जाए। और उसके बाद सिंगदाना डालना है और अब इसे तब तक भूनना है जब तक कि सिंगदाना भी हल्का सा गोल्डन और क्रंची ना हो जाए। जैसे ये चटकने की आवाज़ आने लगे तो समझ जाइए कि ये भुना जा चुका है। और यहाँ पर थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल दिया है। यहाँ पर मैं तीखी वाली लाल मिर्च पाउडर यूज़ कर रही हूँ, इससे जो नमकीन है बहुत ही ज़्यादा चटपटा बनेगा। हमें नमकीन को कलर यहाँ नहीं देना है, इसीलिए मैंने तीखी वाली लाल मिर्च पाउडर यूज़ की है। अब यहाँ पर ये जो कुरमुरा रोस्ट करके रखा है तो आधा कुरमुरा यहाँ डाल दूँगी। नमक डाल दूँगी स्वाद अनुसार, चाट मसाला यहाँ डाल दिया है, काला नमक डाल दिया है, चीनी और नींबू का फूल जो मैंने हल्का सा ग्राइंड करके रखा है उसे डाल दूँगी। और यहाँ पर अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद बाकी का कुरमुरा भी यहाँ पर पैन में डालकर हल्का सा मिक्स करके इसे मैं मिक्सिंग बोल में शिफ्ट कर लूँगी, क्योंकि मिक्सिंग बोल में इसे मिक्स करना काफ़ी आसान हो जाएगा। यहाँ पर पैन में थोड़ा सा मिक्स कर लेने से क्या होगा कि हल्का सा गर्म हो जाएगा तो मसाले जो हैं इसमें अच्छे से चिपक जाएंगे और पूरे नमकीन में आपको एकदम एक जैसा फ्लेवर आएगा। तो यहाँ पर इसे करीब एक से डेढ़ मिनट के लिए एकदम हल्के हाथों से भून लेना है और फिर यहाँ पर इसे मैं मिक्सिंग बोल में डालकर शफल करते हुए करीब तीन से चार मिनट के लिए बीच-बीच में मिक्स करते रहें, क्योंकि जब तक इसमें गर्माहट है तभी तक मसाले अच्छे से मिक्स होते हैं। ठंडा हो जाने के बाद इनको मिक्स करना बहुत ही मुश्किल होता है।
तो यहाँ पर ये देखिए तले की तरफ तेल वाला पूरा मसाला अभी बचा हुआ है, यानी अच्छे से मिक्स नहीं हुआ है। इसे मिक्सिंग बोल में मिक्स करना काफ़ी आसान होगा। ये देखिए इस तरीके से शफल करते हुए मिक्स करेंगे तो पूरा का पूरा मिक्सचर अच्छे से मिक्स हो जाएगा। आप देख सकते हैं तुरंत ही मुरमुरे का जो रंग है ये बदल गया है, अच्छे से मसाला मिक्स हो गया है और ये खट्टा मीठा फ्लेवर वाला एक तरह से समझ लीजिए लेमन भेल बनाया है मैंने, जो मार्केट में आपको महंगे दामों में पैकेट्स में मिलता है। ये लेमन भेल मैंने पहले भी बनाया हुआ है तो, तो उसमें मैंने नींबू का फूल यूज़ नहीं किया था, नींबू के रस से मैंने बताया था कि लेमन भेल कैसे बनाते हैं, तो उसकी रेसिपी भी आप देख सकते हैं मेरे चैनल पर। तो आप इस तरीके से नमकीन ज़रूर बनाकर देखें, सबको बहुत पसंद आएगा। बहुत ही चटपटा और फ्लेवरफुल बनता है और इसके साथ एक कप चाय यानी शाम आपकी बन जाएगी। इतना ज़बरदस्त ये नमकीन बन के तैयार होता है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, कमेंट करें अपने एक्सपीरियंस के बारे में। दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ भी इस रेसिपी को ज़रूर शेयर करें। मिलते हैं अगले एपिसोड में इसी तरह से एक और नई टेस्टी रेसिपी के साथ। Thanks for watching.